नमस्कार किसान साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel technical farming में। किसान साथियों, इस वीडियो में हम बात करेंगे प्याज के भाव को लेकर और साथ ही जानेंगे कि आने वाले समय में प्याज का भाव क्या रह सकता है और आयात और निर्यात की क्या नीति सामने आ रही है। किसान साथियों, वीडियो में लास्ट तक बने रहें और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। किसान साथियों, हमें प्याज का भाव लगातार कई समय से वही देखने को मिल रहा है। इसका प्रभाव प्याज के आयात और निर्यात के ऊपर पड़ने लगा है। और किसान साथियों, अगर बात करें प्याज के निर्यात की तो प्याज का निर्यात बांग्लादेश में हो रहा है, ये हम सभी जानते हैं, लेकिन वो पूरी तरह से नहीं हो रहा है, वो छुटपुट मात्रा में हो रहा है, जिससे कि हमें प्याज में अच्छी खासी तेज़ी भी नहीं देखने को मिल रही है। पिछले साल जितनी मात्रा में निर्यात हो रहा था उतनी मात्रा में इस साल निर्यात नहीं हो रहा है। बांग्लादेश में अभी भी लॉकडाउन जैसी स्थिति बनी हुई है और आयात को लेकर भी कुछ खबरें सामने आ रही हैं कि जो आयात हैं वो अफगानिस्तान से बंद हो गया है। किसान साथियों, भारत जो है समय समय पर प्याज की आवश्यकता होने पर प्याज का आयात और निर्यात करता है। तो यह किसान साथियों के लिए खुशखबरी है कि जो स्थिति अफगानिस्तान में बन रही है तो वहाँ से जो है प्याज का आयात नहीं हो सकता। तो यह किसान साथियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है क्योंकि वहाँ से जो प्याज का आयात होता है वो अब नहीं होने वाला है। और इसके अलावा छुटपुट मात्रा में निर्यात हो रहा है। अगर जल्द ही निर्यात की मात्रा जो है बढ़ने लग जाती है तो प्याज में भी तेज़ी हमें देखने को मिलेगी। किसान साथियों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।